हेलो दोस्तों, मैं हूं Avnish क्यूबर और आज मैं आपको सिखाऊंगा ये Rubik's cube कैसे असेंबल करते हैं। ये देखिए, पहले तो मैंने इसको डिसअसेंबल कर लिया, अब मैं इसको असेंबल करूंगा। मैंने इसको तीन भागों में बांट लिया, अब मैं इसको एक एक करके लगाता हूँ। अब हमें ग्रीन वाइट देखना है यहाँ पे। अब ये ग्रीन वाइट है, आपको ये ऐसे ये जुड़ जाएगा, ठीक है, ये जुड़ गया। अब ये ग्रीन और ऑरेंज है, तो हमें इसमें ग्रीन और ऑरेंज ढूंढना है, ये भी मिल गया हमें। हम ग्रीन और ऑरेंज भी लगा देंगे। अब हमें ढूंढना है ग्रीन और येलो। ग्रीन से जितने भी आज मैच कर रहे हैं वो सारे यहाँ पे लगेंगे। ग्रीन रेड, ग्रीन रेड भी यहाँ पे लग जाएगा। अगर आपको क्यूब सॉल्व करना नहीं आता है तो आप मेरे चैनल पे विजिट करके देख सकते हैं Rubik's cube कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। अब आप देख सकते हैं अच्छी तरह हमारा प्लस बन चुका है। देखिए, अब हमें कॉर्नर्स मैच करना है, तो रेड, रेड, वाइट और ग्रीन हम कॉर्नर ढूंढेंगे सबसे पहले। तो ये तो एज है, हम इसमें रेड वाइट ग्रीन ये कॉर्नर है। हमें इसको ऐसे पकड़ना है, उल्टा रखना है, ऐसे पकड़ना है और ये ऐसे लगा देना होगा हमारा एक पीस असेंबल। दूसरा पीस देखते हैं, ग्रीन, ग्रीन और ऑरेंज वाइट, तो ये रहा हमारा पीस। इसको भी वैसे ही उल्टा पकड़ना और ऐसे लगा देना इस पोजीशन में। आपको ये अपने हाथ पे रखना है ऐसे क्यूब और फिर ऐसे ऐसे करके सारे पीसेस असेंबल कर देने हैं इस फर्स्ट लेयर के। तो आप देख सकते हैं जैसे हम क्यूब सॉल्व करके फर्स्ट लेयर बनाते हैं, हमारी वैसे ही असेंबल करके फर्स्ट लेयर बन चुकी है। और अब हम आएंगे दूसरी लेयर देखते हैं। हमने पहले ही मैंने अलग-अलग कर लिया था इनको। अब येलो ऑरेंज, तो ये यहाँ पे लग रहा है, इसको सीधा करें, ऐसे पकड़ो और ऐसे घुसा दो, हो गया, एक पीस लग गया हमारा, ठीक है। अब दूसरा पीस देखते हैं, रेड वाइट है, रेड वाइट को यहाँ पे लगाना है ऐसे, ऑरेंज वाइट है तो इसको भी ऐसे पकड़ के ऐसे यहाँ पे लगाना है, और येलो रेड है उसको पक-, ऐसे, जैसे हम सेकंड लेयर कंप्लीट करते हैं, हमारी टू लेयर्स कंप्लीट होगी, आप देख सकते हैं बिल्कुल ही, और ये घूम भी रही है। अभी हमारा मतलब क्यूब अब टूटने वाली पोजीशन में नहीं है। तो अब हम बाकी सारी लेयर्स असेंबल कर सकते हैं। तो अब हम इनमें एजेस ढूंढेंगे पहले। ये एक एज है, आप देख सकते हैं, टू पीस का एज है। अभी ये रेड और ब्लू में लग रहा है, आप देख सकते हैं। सबसे पहले आपको तो ऐसे पकड़ना है, ऐसे देखना है यहाँ से, और ऐसे अंदर की साइड घुसाना, और ये आ गया, हो गया। अब हम ढूंढेंगे दूसरा एज पीस। दूसरा एज पीस ये रहा, हमें मिल गया, ये ब्लू वाइट। इसको भी ऐसे नीचे दाबना और ये अंदर घुस जाएगा। अगर आपको क्यूब सॉल्व करना सीखना है, मैं आपको एक और बार बता रहा हूँ, मेरे चैनल पे विजिट करके आप सीख सकते हैं कि Rubik's cube ये कैसे सॉल्व करते हैं।
और पिरामिक्स भी मैं तभी सॉल्व करना आप लोगों को सिखाऊँगा जब आप लोग सब्सक्राइब करोगे। या जब सब्सक्राइब बढ़ेंगे तभी। और आप देख सकते हैं अब हमारे ये थर्ड लेयर के क्रॉस लेयर बन चुकी है। अब हम ये देखेंगे red blue yellow red blue yellow red blue yellow यहाँ पे लगेगा ये। इसको ऐसे जोड़ लगाना और ये लग गया, ठीक है। अब दूसरा उठाते हैं। वैसे ब्लू ऑरेंज वाइट ये लग गया, ठीक है। ये दूसरा ऐस, ऐसे लगाना आप लोगों को, देख सकते हैं आप ऐसे, ठीक है। अभी ये जो लास्ट कॉर्नर बचता है, कई बार होता है किसी का क्यूब टाइट होता है तो लगता नहीं है जल्दी, तो किसी के क्यूब में पहले कॉर्नर लगता है, जैसे पहले कॉर्नर लगता है उसके बाद ऐसे एज लगता है, या फिर पहले एज या फिर पहले एज लगता है उसके बाद कॉर्नर लगता है। तो आपको टाइट दबाना है, ये लग गया, लग गया। और आप देख सकते हैं हमारा क्यूब कितना स्मूथ है। और अब मैं आपको लास्ट टाइम बता रहा हूँ कि मेरा, मेरे चैनल पे भी Rubik's cube सॉल्व करने की वीडियो, तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक करना, सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैंने आपको असेंबल करना सिखाया। बाय दोस्तों।